चनरपूर शहर के भेट भाडवाले शेत्र बिनबा केट परिसर की रेस्टॉरेंट में आरोप्य द्वारा की गई अंदा दुन फारी में जिले के कुख्यात कूल माफिया हाजी सर्वाश्यक की मौत हो गई है इस घटना से शहर में नहीं बलकि पूरे विधर की अपराज जगत में संसरी फैल गई हैं तता तनाव की स्थितिन दिर्वान हुई है इस मामले परिस्ते तापटो कारिवाई करते वे पांच संधिक न आरोपयों को हिरास्त में दिया है संवार को दोपहर चार बज़े के करीब हाजी पर जान दिवा हमला वाहें हाजी सर्वर उस समय अपने कुछ सात्यों के साथ मिलकर बेनबा गेट परिसर के शाही दर्बार रेसौरेंट में खाना खा रहा था इसे पीच एक हमला वर ने डिवालवर निकाल कर हाजी सर्वर शेक पर फारिंग शुरू की इस हमले में हाजी के सीने में गोलिया लगी है जबकि अचानक होई हमले से रसौरेंट में मची अफरात तफ्री में हाजी की एक साती को पैर में गोली लगी है हमलावर हाजी को खुन से लद्पत अवस्ता में छोड़ कर गटना सलसे भाग खड़े वे बताया जाता है कि हमलावर उने पुर्वन नियोची धंग से सत्या को अंजाम दिया है हमलावर हाजी सरवर्शिक की सभी गतिविद्यों पर बारी किसे नज़र रखे वे थे हाजी चन्रपुर में बिन्बागेट परिसर में शाही दरपार रेस्वरण पर होने की जानकारी प्राफ्त होती ही वे प्लानिंग के तहर रेस्वरण में पहुचे थे ये भी बताया ज़रा है कि हत्यारों से लेज 4-5 हमलावर रेस्वरण में दाखिल हुए थे जबकि रेस्वरण के पहार कुछ हमला पर 4-5 कारों में दबेश बनाया वे थे फारिंग के बाद हाजी को खुल से लत्पत अवस्ता में उसके अन्य साथियों ने 81 से जिला अस्पताल में पहुचाया जा उपचार के दौरान हाजी की मौत हो गई इस घटना की खबर शहर में तेजी से फैल कई और देखते ही देखते जिला अस्पताल के सामने हाजी की सबर तक तरता रिच्चेदारों की फेड एकटा होगे बिड की वज़ा से अस्पताल इलाके में तराव की स्तितिन निर्वार होई थी हाजी सरवर्शेक की शख को पोस्पार्टम के लिए पेश दिया क्या है गौर तलब है कि जिल में एक की बात एक हो रही अपरातिक वार्दातों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है इनी घटनाओं के पेच 12 अगस को दिन तहाडे फिरे गोलीबारी की घटना होने से आम जन जीवन दर्शत में आ क्या है और लेकन यहें कि हमले में मृत हाजी स्तरवर शेख घोकुस निवासी है वह एक हत्या के संकेन मामले में पिछले दिनों कारकार में विजारा दिन कैदी के रूप में बन था और कुछ वर्ष पहले ही वह जमानों पर बाहर आया था मृतिक हाजी कॉंग्रिस का कार्यकरता भी था तथा वह नकोड़ा में सरपंच भी रह चुका है जिले के कॉंग्रिस के एक गुट के निताओं से हाजी की घनिश्ट दाती मृतिक हाजी की शुरू से अपरादिक प्रुष्ट भूमी रही है और उसके खिलाब विभिन्डप पुलिस थानों में दो दर्जल से अधिक मामली दर्श दे नक्सलियों को हत्यार सप्लाय करने के संगीन आरुप में हाजी सरवर्शेक के खिलाब राष्टी सुरक्षा का इसकी कारिकरता तथा ट्रांस्पोर्ट व्योसाई तिरुपति पॉल की हध्या के मामले में भी हाजी सरवर्शेक मुख्य आरुपी था इस सत्यकान की कुछ दिनों तक फरार रहने के बाद उसकी गिरफतारी होई थी ये भी उलेख नहीं कि हाजी सरवर्शेक पर मार्च 2012 म ही कुछ हमलावरों ने उसके लकोडा सीथ घर में घुसकर हमला क्या था उस वक्त भी हमलावरों ने हाजी पर रिवाल्वर से गोल्या चलाई दी किन्तो इस हमले पे हाजी किसी तरह अपनी जान बजाकर भागने में सफल वा था मुर्टक हाजी सरवर्शेक जिले में ही नह की निताओं से हाजी सरवर्शेक की घरिष्टाबी थी हाजी सरवर्शेक पर हुई गोलिपारी की खबर शहर में आग की तरह फैलने के बाद या के जिला अस्पताल के सामने उसके समर्थकों तथा आम नाकिकों की भारी बेड इकटाओी थी जिसमें अस्पताल परिसर में की स्थिति निरवाल होई थी बेड़ पर नियंद्र करने के लिए अस्पताल परिसर में बड़े पहँआनी पर पुलिस बंतों पस्लगाया क्या था क्रोदित परिषनों तता समर्थकों की भिट पर नियंद्र करने पर पलिस करमियों को काफी मश्यकत करनी पड़ रही थी चनपूर के पुलिस हदिश्यक मुमक का सुधर्शन ने जानकारी देती विबताया कि पुलिस को कुफिया जानकारी मिली थी कि हाजी अपनी प्रतिद्वन्ती समिर्शेक की हर्त्या की योजना बना रहा था जो विवाद से पहले उसका करीबी सही होगी था। पुलिस ने हाजी को थाने में बुलाया और उसे उसके इरादे की बारे में पुछताश पिकी लेकिन उसने पुलिस को नकार दिया। चनरपूर के सरकारी अस्पिताल में भी ऐसा ही नजा रहा था। जब भारी बेट जमाती। पलिस सदिक्षक मुमका सुदर्शन ने व्यक्तिकर ट्रूप से जाज कने के लिए अपरास्तल और सरकारी अस्पिताल का मौना किया। आज शाम को चार बजे हमको एक मेसेज मिलाए कि फारिंग हुआ करके बिंबा गेट के पास एक होटल में। जब लेके गया हॉस्पिटल में हॉस्पिटल में मर्ग हो बोलता है कि वो तो पोस्टमट में पता चलेगा बड़ उसका नाम हाजी है और आदा गंटे के अबाद हमारे लोग पीछे पड़ाया आरूपी को पकड़ने में है उसी टाइम पे लोग हम मार को सरंडर हो गया। तो उसमें में आरूपी है समीर शेक यह बंदा और जो हाजी है यह दोनों साथ में रहते था 2009 से लेके 2016 तक तो साथ में रहता था साथ में पूरा गुने करता था उसी केस में 2014 का गटना है जो एक मर्डर केस में दोनों शामिल था उसके साब से उसके उपर मोका लगाया हो था उसी के साथ से वो लोग तीन साल पहले चुटा हुआ है तीन साल से उनका कुछ तो पैसे के और परसनल कुणनस भी चालू था उसी जगड़ा में और रीसेंटली भी कुछ जगड़ा हुआ करके मायतिया रहे है उसी जगड़ा के अनुशन का नहीं है इसका बदला ले इसमें तीन लोग विग्रत से एक नागपूर से और एक नाकोडागाउ से सभी शामिल कल चंदरपूर को पहुंच गया और आज जब उनका लोकेशन इधर पहुंच गया होटल में वह आके गोली बार भी किया और चाकु से भी मारा और इसमें और एक बंदा भी इंजूर ह हाँ चार वेपन भी इंके साथ में हमने जब्त गया है साथ में चाकु भी है तो जो भी इंजूरिस के साथ से और वेपन तो तो मैच हो गया अभी जो बागी तपस करेंगे एन्विसन दियूस के लिए चंदरपूर से सुनिल ताड़ी की संसर इकेश रिपूर्ट मुगधा, EECP and Heart Care Center, behind Mount Kamal School, Ajni Square, Nagpur